ये जो एप्लीकेशन है ना, ये एप्लीकेशन कुछ ज़्यादा परमिशन तो लेता नहीं है। आपके डिवाइस का जो परमिशन है उस परमिशन में ये जो एप्लीकेशन है ये कैमरा का परमिशन लेता है, ठीक है, और लोकेशन का भी परमिशन लेता है, ये भी ठीक है, और डिवाइस का भी परमिशन लेता है, मतलब कि आ, जो आपका थोड़ा बहुत और परमिशन लेगा, इससे ज़्यादा परमिशन नहीं लेता है, ठीक है। यहाँ पर हम प्रोसेस करेंगे, प्रोसेस करने के बाद यहाँ पर हम परमिशन दे देंगे अपने इस फ़ोन का, ठीक है। अब देखो यहाँ पर जैसा कि आप साफ तौर से देख रहे हो, इस एप्लीकेशन के अंदर जो हमको लोन मिलेगा वो मिलेगा भैया दस हज़ार रुपये से लगा करके पचास हज़ार रुपये तक का, ठीक है। समय की बात करें तो बारह महीने तक का यहाँ पर आसानी से आपको टाइम मिल जाता है, लेकिन थोड़ा सा वीडियो पूरा देखें। देखो यहाँ पर बारह महीने तक का समय तो मिल जाता है, लेकिन दोस्तों यहाँ पर जो डॉक्यूमेंट है, ठीक है, अगर आपके पास में सारे डॉक्यूमेंट हैं तो आप इस एप्लीकेशन में लोन अप्लाई कर लेना। अगर सारे डॉक्यूमेंट नहीं है तो ट्राई मत करना, क्योंकि ऐसा है भाई आधे डॉक्यूमेंट डालोगे, ठीक है, पैन कार्ड का नंबर डालोगे, आपके CIBIL पे इंक्वायरी तो पहुंच जाएगी, लेकिन डॉक्यूमेंट पूरे ना होने के कारण आपको लोन मिलेगा नहीं। इसलिए मैं आपको बता दूं कि जैसे हम ज़्यादा लोन अप्लाई करते हैं ना, तो CIBIL में इंक्वायरी जाती है, और जब CIBIL में इंक्वायरी जाती है तो CIBIL धड़ल्ले से नीचे आता है, ज़्यादा इंक्वायरी डालने से भी नीचे आता है, ठीक है। देखो लैंडिंग पार्टनर इनके नीचे दिखाई दे रहे होंगे, आप यहाँ पर देख लो। और ये जो लैंडिंग पार्टनर है जो इनके ये दिखाई दे रहे हैं, ये N B F C R B registered है, कंपनी की तरफ से अप्रूव है, ठीक है, मतलब कि लाइसेंस इनको मिला है, ये आपको लोन देंगे, ठीक है। अब देखो यहाँ पर डॉक्यूमेंट की बात कर लेते हैं। डॉक्यूमेंट में आपको क्या क्या देना है, इसके लिए हमको अप्लाई नाउ पर क्लिक करना होगा। तो जैसे हम क्लिक करेंगे तो डॉक्यूमेंट में आप यहाँ पर देखो, सबसे पहले तो यहाँ पर आपको देना होगा आधार कार्ड, ठीक है, आधार कार्ड का फ्रंट फोटो और बैक फोटो आपको देना होगा। हो सकता है यहाँ पर आधार कार्ड में जो मोबाइल नंबर लिंक है उस पर ओटीपी आए, ओटीपी बेसिक पे भी ये आपका वेरीफिकेशन करे, ठीक है। इसके बाद देना होगा आपको पैन कार्ड का नंबर, ठीक, पैन कार्ड का नंबर देना होगा। आप यहाँ पर देख लो, पैन कार्ड की फ़ोटो भी देनी होगी, और फिर देनी होगी आपको यहाँ पर एक सेल्फी, ठीक, सेल्फी देनी होगी। और उसके बाद एक वीडियो बनाना होगा। वीडियो में ये लोग जो कहेंगे वो आपको बताना है, और वीडियो भी आपको अपलोड करना है। और सबसे जो मैं मोस्ट इम्पोर्टेंट जो डॉक्यूमेंट है वो भैया चेकबुक।
लेकिन यहाँ पर आपको देना है भैया कैंसिल चेकबुक, ठीक है। आप रियल चेकबुक मत दे देना, कैंसिल चेकबुक देना है और बैंक वेरिफिकेशन करवा देना है, ठीक है। जैसे ही आप बैंक वेरिफिकेशन करवाओगे अदर डॉक्यूमेंट में, जैसे कि आपको जो है यहाँ पर ईमेल चालू करने के लिए भी कुछ फीचर्स दिए जाएंगे। तो कुल मिलाकर के मैं आपको बता दूं कि इस एप्लीकेशन के अंदर आपको एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, सात डॉक्यूमेंट देने हैं। जैसे ही आप ये सातों डॉक्यूमेंट दे देते हैं, आपका loan अप्रूव हो जाएगा और उसके बाद आपके बैंक में भी ट्रांसफ़र कर दिया जाएगा। तो देखो भाई, मेरे पास में इस एप्लीकेशन के अंदर हमारे पास में एक डॉक्यूमेंट नहीं है जिसका नाम है चेकबुक, ठीक है। अगर चेकबुक मेरे पास होता तो मैं आपको डेफिनेटली इस एप्लीकेशन में loan के लिए अप्लाई करके दिखा देता, बट जिनके पास चेकबुक है वो यहाँ पर आकर के ट्राई कर सकते हैं, देख सकते हैं अपना ऑफर कि किसको कितना मिलने वाला है, ठीक है। एप्लीकेशन का नाम मैं गाइड करूं तो देखो, एप्लीकेशन जब डाउनलोड करेंगे तो यहाँ पर धन राशि के नाम से मिलेगा। एंड अगर आप गूगल प्ले स्टोर पर सर्च करो तो फिर यहाँ पर आपको सर्च करना होगा दोस्तों डी एफ आई एल, ठीक है, ये सर्च करना होगा। तो आपको मैं बता दूं कि सॉरी, आपको सर्च करना डी एफ पी एल, ठीक है। ये है भैया आपका धनराशि एप्लीकेशन, ठीक है। तो आपको इसको इंस्टॉल कर लेना है और यहाँ पर अप्लाई कर लेना है, ठीक। तो भाई वीडियो अगर आपको अच्छा लगा तो एक लाइक कर दें, दोस्तों के साथ शेयर कर दें, और अगर आपके मन में कोई भी सवाल है, ठीक है, तो आप हमें कमेंट में ज़रूर लिख के पूछ लें। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।